बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए बहुत ही यूनिक सी रेसिपी लेकर आई हूँ, जो है chicken feet की रेसिपी या murgi ke panje कह सकते हैं। ज़्यादातर यही कहा जाता है कि मुर्गी के पंजों का सालन है ये। तो आप सब लोग हैरान होंगे ये देख कर, बहुत से लोग जिनके घरों में नहीं बनता, बट हम तो खाते हैं तो मज़े का बनता है। सर्दियों में एक से दो मरतबा तो बना लेते हैं। ज़्यादातर बाज़ारों में जो गलियों मोहल्लों में सूप मिलता है वो इसी का बनाया जाता है, जो कि हमें बड़ा मज़े का लगता है, बट हमें पता नहीं होता कि उसमें ये मुर्गी के पंजे ही यूज़ किए जा रहे हैं। तो इसमें मेहनत थोड़ी सी ज़्यादा होती है इसको बनाना और फिर कुक करना थोड़ा मुश्किल होता है, बट इसका टेस्ट बहुत ज़बरदस्त है। तो आप एक बार ट्राई करें। बेशक आप ये पीसेस ना भी खाएं, बट इसकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनती है, बहुत थिक होती है और बहुत मज़े की बनती है। तो आप इसको मेरे कहने पे एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे फ़ीडबैक दें कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो जब ये बाज़ार से लाए जाते हैं तब थोड़े से गंदे से होते हैं, तो इसको मैंने तीन से चार मरतबा गरम नीम गर्म पानी में धो लिया था और फिर इसको किसी भी बास्केट में डाल के इसको ड्राई होने के लिए रख दिया था। उसके बाद मैं इसको चूल्हे पे बना रही हूँ। तो दो तरीक़ों से बनाए जाते हैं ये, इसकी स्किन उतारी जाती है, पील ऑफ की जाती है। तो एक तरीक़ा तो ये है कि एक एक को पकड़ कर हम इस तरह से स्लो फ्लेम या मीडियम आप फ्लेम कर लें, तो उस पर आप इसके जो छिलके हैं, जो पील्स है, स्किन है, उसको इस तरह से हम थोड़ा सा जला लेते हैं और हाथ की मदद से फ़ौरन से उनको पील्स को हम पील ऑफ कर देते हैं। ये तरीक़ा बहुत आसान है और ये ज़्यादा बेस्ट रहता है। तो इस तरह से हम इसका सिर्फ पील्स, इनके इसके छिलके सिर्फ उतारते हैं, इसकी स्किन उतारते हैं, नीचे से जो बोटी होती है वो नहीं उतरती, पीस नहीं उतरता। तो दूसरा तरीका जो है थोड़ा सा मुश्किल है, थोड़ा सा लेंथी भी है, तो हम इसी तरह से ज़्यादातर करते हैं। तो ये देखिए कितनी आसानी से एक मरतबा उसकी स्किन को हम थोड़ा सा आंच के ऊपर जला लेंगे, तो फिर उस तरह हाथ हाथ की मदद से हम इसको पील ऑफ कर लेंगे। तो ये देखें इसकी सारी स्किन रिमूव हो गई है, अंदर से भी देखें। तो ये मैं दूसरा कर रही हूँ, ये देखें इस तरह से भी आप पकड़ सकते हैं। अगर आप उसके फिंगर को <laughs> फिंगर ही कह सकते हैं, अगर फिंगर को हाथ से नहीं पकड़ना चाहते तो आप कोई भी नाइफ़ ले लें और उसकी हेल्प से आप इस तरह से इसको थोड़ा सा आप कर सकते हैं। तो अगर तो आपके लिए ये रेसिपी नहीं है तो फिर भी आप ज़रूर बताएं कि आपको ये देखकर कैसा लगा। मैं आज सिर्फ इसको पील ऑफ करने की, इसकी सफाई के और इसको किस तरह से बनाते हैं वो तरीका बताऊंगा बताऊंगी सॉरी। तो दूसरी वीडियो में मैं इसको कुक करने का तरीका बताऊंगी, तो आप उसका भी ज़रूर वेट करना। तो मैं इंशाल्लाह वो भी जल्दी आपके साथ रेसिपी शेयर करूँगी। तो ये देखें इसको हम एक एक को पकड़ के अच्छी तरह से करेंगे और अगर इसके दरमियान में कहीं कोई पील या इसका कोई छिलका कवर रह जाए तो उसको इस तरह से हम कोई भी नाइफ़ लेके उसको हॉट करके तो अंदर हम एक मरतबा प्रेस करेंगे। ये देखें इस तरह से इसका पील इजीली रिमूव हो जाता है।
तो हम एक एक इसी तरह पकड़ कर तो हम इनके पील ऑफ करेंगे और अच्छी तरह से हम इनके ये जो पील्स हैं उतारेंगे। देखिए यहाँ से अगर नहीं उतरा तो हम अगेन नाइफ़ को जो है वो थोड़ा सा गर्म करेंगे। तो कोई भी जो आपके घर में पुरानी नाइफ़ होगी आप वो यूज़ करें। तो हमने उसको किया तो ये देखिए कितने आसान आसानी से रिमूव हो रहा है। तो एक एक करके पकड़ के हमने इसी तरह से सारे बनाने हैं जितने भी आप बनाना चाहें। मैंने यहाँ पे मेरे पास तीन दर्जन थे तकरीबन ये chicken feets, तो इनको तकरीबन एक घंटा लगा था मुझे इस तरह से बनाने में, सिर्फ इनके इनको पील ऑफ करने में। तो ये थोड़ा सा लेंथी काम होता है, लेकिन जिस तरह से हम बकरे के या गाय के हम वो पाए खाते हैं तो उनका एक टेस्ट होता है, अपना अलग टेस्ट होता है। तो इनका भी इसी तरह से अपना एक यूनिक सा टेस्ट है जो कि बहुत मज़े का लगता है। तो अगर आपने कभी नहीं खाए तो एक मरतबा आप एक्सपेरिमेंट करके देखें। तो ये है जी इसका दूसरा तरीका इसको पील ऑफ करने का। हम इस तरीके से भी इसके जो स्किन है, इसके जो छिलके हैं वो उतार सकते हैं। बिल्कुल पानी है, हम चूल्हे पे रख देंगे स्लो फ्लेम पे या मीडियम फ्लेम पे, तो वो बॉयल होता रहेगा पानी, उसकी फ्लेम हमने ऑफ नहीं करनी। तो इस तरह से हम तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए या एक से दो मिनट के लिए हम इसमें ना ये देखें इस तरह से हम इसको डिप करेंगे और फिर इसको निकालेंगे। निकाल के ये देखें और इस तरह से स्किन हम इसकी पील करेंगे, उतारेंगे। तो ये थोड़ा सा मुश्किल प्रोसेस होता है, बड़ी जल्दी नहीं उतरता, इसमें ये ज़्यादा गर्म लगता है। तो जब हम इसके छिलकों को हम जब जला लेते हैं तो वो ज़्यादा आसानी के साथ उतर जाती हैं। तो ये तरीका मुझे बहुत लेंथी लगता है और इसमें नीचे से इसके छिलकों के साथ इसके जो नीचे से स्किन है ना वो भी उतरना शुरू हो जाती है। तो मैं ये बस आपके साथ शेयर कर रही हूँ, लेकिन ये तरीका मैं बिल्कुल नहीं यूज़ किया था और ये एक ही मैंने बड़ी मुश्किल से ना पील किया था। ये देखें बहुत मुश्किल से हो रहा है। तो जो पहले वाला तरीका है वो ज़्यादा अच्छा है और उससे ज़्यादा आसानी के साथ हम कर सकते हैं इसको। इसमें इस तरह से हम इसको काफ़ी देर के लिए पकड़ कर रखना पड़ता है, गर्म पानी में इसको डिप करके रखना पड़ता है, तो फिर भी अच्छी तरह से रिमूव नहीं होते और कहीं ना कहीं वो इसके जो छिलके होते हैं वो रह जाते हैं। ये देखिए कितना मुश्किल से ये हो रहा है और बार बार करना पड़ रहा है। तो it's all up to you, आप किस तरह से करना चाहें आप ये तरीका भी फॉलो कर सकते हैं अगर तो आपको इजी लगे। तो ये देखें जी मेरे तकरीबन तीन दर्जन ये chicken feet थे तो मैंने इनको बना लिया। अब बारी है इनके नेल्स कटिंग करने के, नाखून काटेंगे हम इसके जी। <laughs> तो ये कोई भी नाइफ़ ले लें जो थोड़ी बड़ी हो तो उसके साथ हम आराम के साथ वैसे तो कटिंग हो जाते हैं। तो अगर आप से आराम से ना कटिंग हो तो आप थोड़ा सा जो बिग नाइफ़ है वो ले सकते हैं ऐसे हाथ की मदद से। तो इसको दरमियान में से कट में कर लेती हूँ क्योंकि जो बिल्कुल बड़े बड़े होते हैं ना वो ज़्यादा ही अजीब लगते हैं। तो इस तरह से हम इसको दरमियान में रख के कटिंग करेंगे। देखें नहीं हो रहा ना तो मैं किसी चीज़ की, किसी चम्मच की या अगर आपके पास हथौड़ी है, हैमर है तो आप उसकी हेल्प से दरमियान में से इसको कट कर सकते हैं। तो ये देखें इस तरह से इसको मैंने दो पीसीस में डिवाइड कर लिया, कटिंग कर लिया। ये देखें यहाँ से हम रख के बिल्कुल हाथ के पास से, तो ये मैं किसी चम्मच की मदद से कर रही हूँ। आप भी कोई चम्मच ले सकते हैं या आपके पास हथौड़ी है, हैमर है, वो ले सकते हैं। इस तरह से हमने इसके दो पीसीस कर लेने हैं। तो इसी तरह हम सारे के सारे ये बना लेंगे। तो ये देखें मैं चम्मच की मदद से इसको ठक ठक कर रही हूँ और ये दो पीसीस में डिवाइड कटिंग हो गया देखें। तो ये देखें इसी तरह से हम सारे इसी तरह से हम कटिंग कर लेंगे। तो अब बारी इनको वॉश करने की। ये प्रोसेस भी बड़ा थोड़ा सा लेंथी होता है क्योंकि ये सबसे पहले मैंने एक मरतबा पानी को उबाल लिया है और फिर मैंने फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो उसमें मैंने ये सारे chicken feet या murgi ke panje जो है वो सारे मैंने ऐड कर लिए हैं। तो मैं यहाँ पे दो से तीन टेबल स्पून इसमें विनेगर ऐड कर दिया था ताकि ब्लड अच्छी तरह से निकल आए। पाँच से दस मिनट इसको डिप किया है, देखें गर्म पानी है। अब हम इसको नीम गर्म पानी में मैं तो वाश कर लेती हूँ। तो दो से तीन मरतबा आप नीम गर्म पानी डालें, फुल उबलता हुआ पानी हमें हमने अब ऐड नहीं करना, गीज़र चल रहा है तो नीम गर्म पानी आ रहा है। तो इसको हमने इतनी मरतबा वाश करना है कि इसका ब्लड वाला पानी जो है वो ख़त्म हो जाए और बिल्कुल साफ़ पानी आ जाए, रह जाए, तो फिर हम इसको ये वाश हो जाएंगे अच्छी तरह, हमें पता लग जाएगा। ये देखें जी मैंने तकरीबन सात से आठ मरतबा इसको इसका पानी रिमूव किया और इसको अच्छी तरह से मैंने हाथों की मदद से हिला हिला के इसको साफ़ किया। इसका पानी देखें बिल्कुल साफ़ हो गया है। इसका मतलब है ये अच्छी तरह से साफ़ हो गए हैं। तो अब हम इनको एक एक को पकड़ कर जिस तरह से हम chicken वाश करते हैं ना, या chicken या फ़िश या कोई भी चीज़ हम एक एक को पकड़ के अच्छी तरह से वाश करते हैं, उसी तरह हम इनको वाश करेंगे। अगर तो कहीं कोई छिलका पील आपको लगा हुआ नज़र आए तो आप उसको या तो रिमूव कर दें, उस पीस को ही निकाल दें, या अगर आप नाइफ़ लेके या आपके नाखून के साथ अगर वो निकल जाता है पील उसका तो आप उसको रिमूव कर दें।
तो ये थोड़ी सी लेंथी वीडियो थी, ये काम प्रोसेस बड़ा थोड़ा सा लेंथी है तो इसलिए वीडियो थोड़ी सी लंबी है, तो आप पूरी देखिएगा इसको ताकि अच्छी तरह से आपको समझ आए। हम तो खाते हैं और बड़े मज़े के लगते हैं, तो आप जिन्होंने नहीं कभी खाए तो मैं आपको ज़रूर कहूँगी एक मरतबा इनको ट्राई करके देखें, आप खुद हैरान रह जाएंगे कि इनका टेस्ट बहुत डिफरेंट और अमेजिंग यमी है, सच में माउथ वाटरिंग इसको कहा जा सकता है। तो ये देखें जी, अच्छी तरह से एक एक को पकड़ कर मैंने वाश कर लिया है। ये एक दो पीसेस को मैंने कट नहीं किया। तो ये देखें जी, कुक होकर इस तरह के लगते हैं। मैं ये मसाले वाले थे, हम मसाले वाले निकाल के खा लेते हैं, बाद में उसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके उसको ग्रेवी सी बना लेते हैं, थिक या जैसे भी आपको पसंद हो। और दूसरी वीडियो में मैं आपको कुक करने का तरीका बताऊंगी, बहुत ही आसान है। आपने इस वीडियो का वेट करना है और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है कि आपने पहले कभी ट्राई किए हैं या नहीं, और अगर नहीं किए तो ज़रूर ट्राई करें और मुझे फीडबैक नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।